हेलो पेरेंट्स, कैसे हो सब? बढ़िया। ये अपनी पीवाईक्यू सीरीज है और इसके अंदर अपन करेंगे पिछले लगभग 10 साल की क्वेश्चंस करने वाले हैं। और अपन कैसे कैसे करते हैं आप सबको पता है। पहले मैं आपको टारगेट देता हूं पहले दिन, नेक्स्ट डे अपन उस दिन की क्या करते हैं और उस चैप्टर की क्या करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, पीवाईक्यू करते हैं। इस तरीके से टारगेट बेस्ड आपकी स्टडी हो जाएगी। साथ साथ में अगर आप टारगेट मानते चलोगे, अब भी अगर आप में सीरियसनेस आई है तो टारगेट अगर आप मानते चलोगे तो आपका सिलेबस जो है वो कंप्लीट होता हुआ आपको दिखाई देगा। तो मैं डेली आपको टारगेट दूंगा, आप उसको पढ़ना, रिवाइज करना, नेक्स्ट डे अपन उसके पीवाईक्यू करेंगे। क्वेश्चन सॉल्व भी हो रहे हैं और आपके क्या हो रहे हैं, साथ में आपकी सिलेबस भी हो रहा है। ठीक बात है, चलो स्टार्ट करते हैं आज के जो पीवाईक्यू है वो अपना चैप्टर का नाम है जीव जगत। ठीक है, वो आपने थंबनेल पर देखा ही होगा। चलो जी, इसमें जो क्वेश्चन पिछले सालों में कुछ क्वेश्चंस आए हुए हैं उनकी थोड़ी सी बातें कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन जो है वो आपके सामने दिखाई दे रहा होगा, which one of the following is not a correct statement. कौन सा इनमें सही कथन नहीं है, सही कथन नहीं है वो आपको बताना है, बताइए भाई। ठीक है, और बिल्कुल ये सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी से आए हुए, एक भी क्वेश्चन आपको बाहर का नहीं मिलेगा। ठीक है, बात कर रहा है पहला जो ऑप्शन है, स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, संग्रहालय। संग्रहालय किसको कहते हैं? म्यूजियम को कहते हैं। ठीक है, संग्रहालय पादपों और जंतुओं की तस्वीरों का संग्रहण है। क्या कह रहा है देखो कि संग्रहालय जो है वो पादपों और जंतुओं की तस्वीरों का संग्रहण है, ऐसे बोल रहा है भाई। म्यूजियम में फोटोज किसकी, प्लांट्स की और एनिमल्स की खाली फोटो लगाई जाती है, उन्हीं का कलेक्शन है। नहीं जी, ऐसा तो नहीं है, ऐसा तो नहीं है। म्यूजियम में क्या करते हैं? अरे म्यूजियम में क्या करते हैं, संग्रहालय में क्या करते हैं, जो जंतु हैं, जो प्लांट्स हैं, उनके स्पेसिमेन रखे जाते हैं। ठीक है, चाहे कोई कीट है तो उसको मार के पिन करके वहां पर रख दिया जाता है, कोई बड़ा जानवर है तो उसको स्टफ करके रख देते हैं। ठीक है, उसके अंदर रुई वगैरह भर के या फिर किसी केमिकल के अंदर रख देते हैं। लैब के अंदर देखा होगा आपने, ग्यारहवीं बारहवीं के अंदर स्कूल में भी देखा होगा ये तो। ठीक है, तो ये पहला स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो जाता है और यही अपना सही आंसर हो जाता है। ठीक है, अपन को ये तो पूछा कि एक सही कथन नहीं है, तो पहला ही ऑप्शन जो है वो सही नहीं है भाई। ठीक है, बहुत आसान है, आसान है, बिल्कुल एनसीईआरटी है। ठीक है, बिल्कुल एनसीईआरटी से। A museum has collection of photograph and plants and animals. Photograph नहीं होती जी, स्पेसिमेन रखे जाते हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है the label of herbarium sheet does not carry information on. ठीक है, कि जो हर्बेरियम शीट है, हर्बेरियम शीट, हर्बेरियम जो जानते हो, पादपाल्य, ठीक है, पादपाल्य पत्र जो हो जिसको कहते हैं हर्बेरियम शीट इंग्लिश में, उस पर कौन सी इंफॉर्मेशन, कौन सी सूचना नहीं होती?
होती है वो नहीं पूछ रहा, नहीं होती है वो पूछ रहा है ना। तो पादपालय पत्र के नाम के नाम पत्र में निम्नलिखित में से कौन सी सूचना अंकित नहीं होती है, ये पूछ रहा है। पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, संग्रह की तारीख, किस दिन वो उस प्लांट को, किसी भी प्लांट को किस दिन संग्रह किया है उसकी तारीख नहीं होती, नहीं उसकी तारीख तो होती है, ठीक है। किस दिन उस प्लांट को कलेक्ट किया गया है उस वो डेट वहां पर लिखी जाती है, बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन है, ठीक है। अगला ऑप्शन क्या बोला है, संग्रहकर्ता का नाम, जी कलेक्टर का नाम होता है जो कलेक्शन कर रहा है, जो उस प्लांट को लेके आया है उसका नाम तो आपको लिखना पड़ेगा उस शीट पे, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन नहीं है अपना, अपनों को पूछा नहीं होती, ये दोनों तो होती हैं, ठीक है। अगला है स्थानीय नाम, जो प्लांट अपन लेके आए हैं उसका स्थानीय नाम, लोकल नेम जी वो तो होता है, ठीक है, वो तो अपना लिखा जाता है वहां पर, है ना, तो एनसीईआरटी में ये भी है। अगला डी ऑप्शन देखो, पौधे की ऊंचाई, नहीं पौधे की ऊंचाई कभी नहीं लिखते, पौधे की, पौधे का नाम लिखेंगे, किसने उस संग्रह करने वाले का नाम लिखेंगे, ठीक है, संग्रह करने की तारीख लिखेंगे, लेकिन पौधे की ऊंचाई कभी नहीं लिखते। और यही तो बोला है कौन सी सूचना अंकित नहीं होती, बस खत्म हो गया क्वेश्चन यहाँ पे, डी ऑप्शन हो जाएगा, बिल्कुल एनसीईआरटी है। कब आया हुआ है, NEET 2016 के अंदर आया हुआ है, NEET 2016 के अंदर ये आया हुआ था 2013 के अंदर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये तो पीडीएफ है क्वेश्चंस वाली, ऐसे सारे हर चैप्टर की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। जैसे जब ये खत्म होगा आपको ये ऐप पे मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक है, जाके डाउनलोड कर लेना, फ्री ऑफ कॉस्ट है सब कुछ, फ्री टेस्ट है आपके कि बायोलॉजी के, केमिस्ट्री के, प्रैक्टिस शीट फ्री, सब कुछ फ्री, नोट्स फ्री, सब कुछ फ्री, ये और ये भी फ्री, ठीक है। तो आप डाउनलोड कर लेना और देख लेना। डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक भी, उसको भी ज्वाइन कर लेना, वहां पर आपको पता रहेगा कब क्लास होनी कब नहीं होनी, सारी चीजें, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है NEET 2016 का आया हुआ है ये भी, ठीक है, NEET 2016 का क्वेश्चन आया हुआ है, देखना भाई, match the column, match the column वाला है, ठीक है। किसके लिए बताया अपन को, घरेलू मक्खी के, ठीक है, घरेलू मक्खी के संदर्भ में अपन को मैच करने हैं। घरेलू मक्खी के वर्गीकरण के लिए कॉलम वन और कॉलम टू में मिलान कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही विकल्प अपन को चुनना है, ठीक है। घरेलू मक्खी सब जानते हो, इंग्लिश में कहते हैं हाउस फ्लाई कहते हैं भाई, ठीक है। अब ये क्वेश्चन आया कहां से है, एनसीईआरटी में ही एक टेबल बनी हुई है, एनसीईआरटी में Living World वाला जो चैप्टर है आपका, जीव जगत वाला चैप्टर है, उसी के अंदर एक टेबल बनी हुई है। और एक चीज मैं आपको एक इंफॉर्मेशन और देना चाहता हूं आपको, आपको अगर यह भी जानना है कि ये क्वेश्चन एनसीईआरटी में से कहां से आया है, तो साथ साथ में अगले, अगली वीडियो से मैं आपको वो भी बता सकता हूं कि भाई कौन सी लाइन से कहां से ये क्वेश्चन उठ के आया है। अगर आपको यह भी जानना है कमेंट सेक्शन में कमेंट करना कि भैया हमें एनसीईआरटी की लाइन से भी दिखाओ हमें कि भैया इस लाइन से ये क्वेश्चन उठ के आया है, तो आपके लिए वो भी कर दिया जाएगा। कमेंट करना इस चीज के लिए, ठीक है। चलो घरेलू मक्खी के संदर्भ में अपन को क्या बताना है, इन मैच करना है इस चीज को, ठीक है। घरेलू मक्खी का कुल क्या होता है भैया, हम तो नहीं पढ़ के हमें नहीं पता, ठीक बात है। डिप्टेरा क्या होता है, आर्थ्रोपोडा क्या होता है, म्यूसिडी क्या होता है, इंसेक्टा, भैया हमें तो नहीं पता। लेकिन आपको कुछ भी नहीं पता, लेकिन आपको इतना तो पता है ना कि आर्थ्रोपोडा क्या होता है। और आर्थ्रोपोडा क्या होता है ये तो पता है ना। अगर आपने प्राणी जगत पढ़ लिया तो आपको आर्थ्रोपोडा तो सुना होगा आपने, सुना। आर्थ्रोपोडा क्या होता है भैया, एक फाइलम का नाम है आर्थ्रोपोडा, ठीक है, एनालिडा आर्थ्रोपोडा एक फाइलम होता है, ठीक है, मतलब क्या एक फाइलम है।
आर्थ्रोपोडा क्या है? एक फाइलम है। डी में क्या आ जाएगा? दो आ जाएगा। डी में दो कौन से ऑप्शन में है? इसमें डी में दो है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है। तीन ऑप्शन काट दिए, एक ही ऑप्शन बचा है, बस पहले में हो गया अपना तो आंसर। और अपना आंसर आ गया या नहीं आ गया? भैया आ गया। क्या देखा अपन ने? सिर्फ ये देख लिया कि भैया और तो आर्थ्रोपोडा, मुझे नहीं पता था डिप्टेरा क्या होता है भाई, फैमिली होती है कि ऑर्डर होता है कि वर्ग होता है क्या, मुझे नहीं पता। मुझे लेकिन इतना पता है कि आर्थ्रोपोडा तो फाइलम होता है, बस मैंने इसी को मिलाया और क्वेश्चन पूरा सोल्व हो गया एक को देखते ही, इतना आसान था, ठीक है। और बाकी भी बंद कर लेते हैं। तो अपना आंसर तो आ गया, ए अपना करेक्ट ऑप्शन है, इसमें कहीं हाँ सेम ही है ये, ठीक है। चलो ऑप्शन ऊपर नीचे हो सकते हैं, बाकी इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम है, ठीक है। भाई घरेलू मक्खी की जो आपकी कुल है, जो फैमिली है, वो क्या होती है? वो आपकी म्यूसिडी फैमिली से आती है। अभी कैसे पता लगेगा? एनसीईआरटी के अंदर टेबल दे रखी है, उस टेबल के अंदर ये बातें लिखी हुई हैं, ठीक है। अलग अलग ऑर्गेनिज्म के बारे में आपकी उनकी फैमिली, ऑर्डर, क्लास, ये सारी चीजें दे रखी हैं वो Living World वाले चैप्टर में, तो आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। आपकी जो घरेलू मक्खी, इसका गण क्या है? इसका गण होता है आपका डिप्टेरा, ठीक है। उसके बाद में इसका वर्ग क्लास कौन सी होती है घरेलू मक्खी की? वो होती है आपकी इंसेक्टा क्लास से आती है। ऑप्शन नंबर वन अपना करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है 2016 नीट फेज वन का है, वो फेज टू का था, ये नीट फेज वन 2016 का क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन बहुत आसान है, ध्यान से देखना भाई। क्वेश्चन बोला नामकरण कुछ सर्व सार्वभौमिक नियमों में से संचाल, संचालित नियमों में से कौन सा एक नामकरण के नियमों से आ, के विपरीत है। जो नामकरण के जो आपके रूल्स होते हैं, एनसीईआरटी में चार रूल लिख रखे हैं ना, ठीक है, पॉइंट वाइज, ठीक है। उन रूल्स के विपरीत कौन सा पॉइंट है वो बताना आपको ना, विपरीत कौन सा पॉइंट है वो आपको बता देना है। बता देंगे जी, क्या दिक्कत है। पहला पॉइंट कह रहा है कि जैविक नाम लैटिन भाषा में होते हैं और छपाई तिरछा लिखते हैं। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। जो जैविक नाम होते हैं, जो साइंटिफिक नेम होते हैं, वो किस भाषा में होते हैं? वो लैटिन भाषा में होते हैं। और जब उनको अपन टाइप करते हैं ना, तो वो कैसे करते हैं, अपन इटैलिक्स में करते हैं। इटैलिक्स फॉन्ट तिरछा करने का फॉन्ट है, ठीक है, फॉन्ट को तिरछा करने का है ना। इटैलिक्स आपने देखा होगा, बोल्ड, इटैलिक्स, ठीक है, अंडरलाइन वाला टाइप करते हैं तो आता है ना। तो जब टाइप करेंगे तो साइंटिफिक नेम को किसने कैसे लिखेंगे अपन, इटैलिक्स में लिखा जाएगा वो, ठीक है। तो यहां पर यह सही है कि जैविक नाम लैटिन भाषा में होता है और लिखेंगे तब तिरछा लिखेंगे, तिरछे को क्या कहेंगे, इटैलिक्स में लिखा जाता है, ठीक है। चलो इटैलिक्स लैंग्वेज नहीं है, इटैलिक्स क्या है यहां पर उस जो शब्द है उसको तिरछा करने का, ठीक है, सब जानते हो, मोबाइल चलाते हो सारे, ठीक है। अगला वो पॉइंट है, ये तो सही है अपना, ए वाला तो सही है अपना ऑप्शन, ठीक है। और अपने को पूछा है नियमों के विपरीत पूछा है, ठीक है, ये तो भैया अपना सही है। बी वाला देखो, सही मतलब पॉइंट सही है, ऑप्शन गलत है, ठीक है।
जैविक नाम को जब हाथ से लिखते हैं तो शब्द रेखांकित होने चाहिए, बिल्कुल सही बात है। अगर आप टाइप कर रहे हो तो उसको क्या करो, उसको आप तिरछा लिखो, और जब आप हाथ से लिख रहे हो तो आप जैविक नाम को क्या करते हो, अंडरलाइन करना होता है, ये रूल है जी, ठीक है। जब भी आप जैविक नाम टाइप करो उसको तिरछा लिखो, अगर आप हाथ से लिख रहे हो तो उसको अंडरलाइन करना आपको जरूरी है। तो बी ऑप्शन भी अपना गलत हो जाएगा, स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन गलत होगा क्योंकि अपन को विपरीत पूछा है। सी क्या बोल रहा है, जैविक नाम को किसी भी भाषा में लिखा लिख सकते हैं। सी बोल रहा है कि जैविक नाम जो आपका साइंटिफिक नेम है उसको किसी भी भाषा में लिख दो, नहीं जी, किसी भी भाषा में नहीं लिख सकते, ठीक है, किसी भी भाषा में नहीं लिख सकते। भैया क्यों? जितने भी आपके जो साइंटिफिक नेम होते हैं, जैविक जो नाम होते हैं वो क्या होते हैं, लैटिन भाषा में होते हैं। कौन सी भाषा में होते हैं? लैटिन भाषा में होते हैं। भैया लैटिन भाषा में क्यों लिखते हैं इनको? क्योंकि लैटिन भाषा जो है वो आपकी मृत भाषा है। कैसी भाषा है? मृत भाषा है, ठीक है। मतलब मृत भाषा होने का मतलब क्या है कि उस भाषा के अंदर कोई अपडेट नहीं आएगा, और जो भाषाएं हैं उनके अंदर टाइम टू टाइम अपडेट आ सकता है, लेकिन लैटिन भाषा में कोई अपडेट नहीं आएगा। मान लो हमने किसी और भाषा में, इंग्लिश भाषा में इसका नाम लिखा, ठीक है, लैंग्वेज हमने इंग्लिश भाषा अगर यूज कर ली, और कल को उसमें अपडेट आ गया इंग्लिश भाषा में, तो हमारा नाम तो पूरा क्या चेंज करना पड़ेगा हमें। इसलिए क्या है, लैटिन भाषा में इनको लिखा जाता है ताकि अपडेट तो आ, कभी आएगा नहीं, क्योंकि मृत भाषा है, मृत भाषा में कभी अपडेट नहीं, नहीं हो सकता, ठीक है। तो जैसी वो लैंग्वेज है वैसी ही वो रहेगी, इसलिए लैटिन भाषा में करते हैं। तो ये अपना ऑप्शन गलत, ये स्टेटमेंट गलत है, इसलिए अपना ये ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि अपन को विपरीत पूछा है, विपरीत पूछा था। तो जैविक नाम किसी भाषा में नहीं, किसी भी भाषा में नहीं लिख सकते, सिर्फ लैटिन भाषा में अपन लिख सकते हैं। तो अपना ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन अपना करेक्ट हो जाएगा। NEET 2016 के अंदर आया हुआ है, ठीक है। अगला ऑप्शन भी देख लेते हैं, ठीक है, अपना आंसर तो आ गया लेकिन देख लेते हैं। जैविक नाम में पहला अक्षर वंश तथा दूसरा जाति को दर्शाता है, सही बात है। पहला जो अक्षर होता है वो वंश को दर्शाता है, जीनस को, दूसरा जाति को दर्शाता है, स्पीसीज को दर्शाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आप सबके सामने, ठीक है, और ये आया हुआ है 2018 के अंदर आया हुआ है क्वेश्चन, ठीक है। देखते हैं भाई, मैच the following वाला है और 2018 के अंदर क्वेश्चन जो पेपर आया था उसमें मैचिंग वाले क्वेश्चन ज्यादा ही आए थे, ठीक है। चलो देखो जी, मैच करो इनको, स्तंभ एक को स्तंभ दो से अपन को मिलाना और सही विकल्प को अपन को चुनना है, ठीक है। देखो पादपालय के बारे में, पादपालय को इंग्लिश में कहते हैं हर्बेरियम, ठीक है। हर्बेरियम क्या होता है? हर्बेरियम भैया उसमें क्या करते हैं, जो प्लांट के क्या पत्ती, कोई छोटा प्लांट जो है उसको सुखाएंगे और एक शीट पर चिपका देंगे, सुखाया और दबाकर चिपका देंगे, यही होता है बस। पादपालय के बारे में ऐसा कौन लिख रखा है क्या? ये देखो, ऐसा स्थान जहां पादप नमूनों को सुखाकर दबाकर पत्र पर आरोपित कर दिया जाता है, ठीक है।
पादपालय हर्बेरियम के अंदर क्या करते हैं, एक शीट और कागज होता है, उस पर क्या करेंगे, पत्ती कोई प्लांट है उसको सुखाएंगे, ठीक है, और पेज पर दबाकर चिपका देंगे, ठीक है। तो अपना ए में क्या जाएगा, तीसरा आ जाएगा। ए में तीसरा किस किस में दे रखा है भाई, पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा। अब अपन को चेक करना दूसरे, तीसरे और चौथे में चेक करना है अपन को, बी और सी डी में अपन को चेक करना है। ए ऑप्शन तो नहीं होगा, क्यों, क्योंकि पादपालय ए में क्या दे रखा है, तीसरा आएगा, इसमें दे रखा है पहला, तो ये तो नहीं होगा। कुंजी को देखते हैं, कुंजी इंग्लिश में की कहते हैं ना, लास्ट सेकंड लास्ट टॉपिक है ये, जो आपका जीव जगत वाला चैप्टर है उसमें सेकंड लास्ट टॉपिक है ना। हाँ, ये क्या है, ये बहुत सारे कैरेक्टर्स को दर्शाता है, बहुत सारे विकल्प कैरेक्टर्स को दर्शाता है, बहुत सारे लक्षण लक्षणों को दर्शाता है और और उसमें अलग अलग विकल्प को दर्शाता है। तो ये लक्षण वाली बात कहां लिखी हुई है, बस वो देख लो, खत्म हो जाएगा, ठीक है। अलग अलग कैरेक्टर्स को ये दर्शाता है। तो कुंजी क्या है, एक पुस्तिका जिसमें लक्षणों की सूची है, लक्षणों को दर्शाता है, लक्षणों की सूची है, उनके विकल्प होते हैं जो विभिन्न वर्गों की पहचान करने में सहायक होते हैं। बस हो गया जी, ठीक है। तो बी वाला ऑप्शन में क्या जाएगा आपका, फोर्थ आ जाएगा। बी में फोर्थ कौन कौन से में दे रखा है, सी और डी में दे रखा है, तो अपना बी वाला भी काट दो। अब अपन को चेक करना, सी और डी में ही चेक करना अपन को, सी डी चेक कर लो भैया, ठीक है। संग्रहालय, संग्रहालय किसको कहते हैं, म्यूजियम को कहते हैं। म्यूजियम में क्या करते हैं जी, म्यूजियम में क्या होता है, आपके प्लांट्स और एनिमल से क्या होते हैं, स्पेसिमेन रखे जाते हैं। तो ये रहा संग्रहालय। परिरक्षित पादपों और जंतुओं का संग्रह का एक स्थान है, बिल्कुल सही बात है। परिरक्षित जो आपके प्रिजर्व्ड जो आपकी प्लांट्स और एनिमल्स हैं उनकी वो रखे जाएंगे इनमें ना। तो सी में क्या जाएगा, पहला आ जाएगा। सी में पहला किसमें दे रखा है, दोनों में ही दे रखा है, ये तो काट ही दो ना, बी तो काट दिया अपन ने। डी ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट है जी, डी ऑप्शन करेक्ट है, डी ऑप्शन करेक्ट है, D option, D option, D option, ठीक है। चलो, तो ये एनसीईआरटी, बिल्कुल एनसीईआरटी के टॉपिक्स आपको पता होने चाहिए बस, फिर कुछ भी नहीं है, ठीक है, बहुत आसान है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन 2019 के अंदर आया हुआ है और very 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 easy question, very question easy question है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये तो, ठीक। देखो <laughs> चलो, आम का केरोलस लीनियस ने, ठीक है, आम जो है, आम मतलब खाने वाला आम, ठीक है, आम का केरोलस लीनियस द्वारा सर्वप्रथम व्यक्त किया गया सही लिखित वैज्ञानिक नाम कौन सा है? केरोलस लीनियस साहब ने पहली बार जो आम का नाम लिखा था, वो पहली बार कैसा नाम उन्होंने लिखा था वो देखो आपको बताना है। मैंगीफेरा इंडिका, एक तो ये अपना ऑप्शन है, ठीक है। अब इसमें ये भी आपको ध्यान से देखना है, मैं ए में क्या देखा, मैंगीफेरा इंडिका, भैया ये तो सही है, आम का नाम क्या तो क्या होता है, मैंगीफेरा इंडिका ही होता है। मैंने कहा ठीक बात है, लेकिन आपने रूल्स पढ़े हैं ना, जैविक नाम लिखने के, साइंटिफिक नेम लिखने के आपने रूल्स पढ़े हैं, भैया हमने पढ़े हैं। तो उसमें रूल में क्या आता है, पहला जो आपका जीनस होगा, जो वंश का नाम होगा, वो उसका पहला जो आपका लेटर होगा वो कैसा होगा, कैपिटल होगा, ठीक है, ठीक है भैया। मैंगीफेरा में एम क्या है, कैपिटल है, लेकिन फिर जाति का जो नाम आएगा ना, स्पीसीज का जो नाम आएगा, उसमें पहला लेटर क्या आएगा, स्मॉल आएगा, और यहां पर क्या लिखा रहेगा, कैपिटल लिखा रहेगा जी, इसलिए क्या हो गया, ये तो गलत हो जाएगा।
ए ऑप्शन तो गलत है जी, ठीक है। बी को देखो जी, बी को देखो, बी में क्या लिख रखा है, मैंगीफेरा, ठीक है, एम कैपिटल है, इंडिका आई स्मॉल है, ठीक है। फिर आगे लिख दिया कार्लिन, ठीक है, ये गलत हो गया जी, ठीक है, ऐसे तो नहीं लिखा था। अगला देखो मैंगीफेरा, ठीक है, एम कैपिटल है, इंडिका आई स्मॉल है, ठीक है, और फिर लिन, ठीक है, ये सही है जी। क्या कहा था, रूल क्या है कि आप जीनस का नाम लिखो, स्पीसीज का नाम लिखो, और उसके बाद में जिस साइंटिस्ट ने उसकी डिस्कवरी की है, उस, उस नाम को दिया है, उसका आप शॉर्ट नाम लिख दो, ठीक है। यहां पर कैरोलिन, ठीक है, ये शॉर्ट नाम नहीं हुआ जी, लिन जो है ये शॉर्ट नाम है, ऐसे लिखा था उन्होंने। कैरोलस लिनियस साहब ने क्या लिखा था, मैंगीफेरा इंडिका लिन, एनसीईआरटी में है, ठीक है। तो अपना सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी वाला अपना करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है, ये देखो जी, ठीक है, करेक्ट ये भी है, डी वाला भी, लेकिन ज्यादा का सही कौन सा है, लिन, क्योंकि कैरोलस लिनियस साहब ने क्या क्वेश्चन क्या है अपना कि आम का कैरोलस लिनियस द्वारा सर्वप्रथम, सर्वप्रथम कैसा व्यक्त किया कि भैया आप क्या करोगे, जो आपका साइंटिस्ट है उसका शॉर्ट में आप नाम भी लिखोगे, तो सी ऑप्शन अपना करेक्ट है। 2019 में क्वेश्चन आया हुआ है, वेरी इजी। अगला क्वेश्चन देखिए, ये आया हुआ है उड़ीसा नीट 2019 के अंदर आया हुआ है, ठीक है। चलो जी देखो, निम्न में से कौन सा कथन जैविक नामकरण, ठीक है, वही आपका नामकरण है, जैविक नामकरण, साइंटिफिक नेम, आईसीबीएन के सर्वमान्य नियमों के विरुद्ध है, जो नियम है उनके विरुद्ध कौन सा है, ठीक है, वो अपन को देखना है। चलो, जैविक नाम को जब हाथ से लिखते हैं तो दोनों शब्दों को अलग अलग रेखांकित करते हैं, बिल्कुल सही बात है, जब हाथ से लिखेंगे तो दोनों शब्दों को अलग अलग अंडरलाइन करेंगे, ये तो ऑप्शन सही है, मतलब ये स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन गलत है ना, क्योंकि अपन को विरुद्ध पूछा है, स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन गलत है। चलो अगला देखो, प्रत्येक जाति का वंश संकेत पद और जाति संकेत पद होना चाहिए, ठीक बात है, हर एक जाति का उसका वंश का नाम लिखेंगे और उसकी जाति लिखेंगे, बिल्कुल सही है, बी वाला ऑप्शन भी स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन गलत है, ठीक है। सी को देखो, जैविक नाम या तो लेटिन भाषा में व्युत्पन्न होते हैं या इनका लेटिकरण होता है, बिल्कुल सही बात है, या तो उनको लेटिन भाषा का ही वो शब्द होता है या फिर उनका लेटिनीकरण किया जाता है, ये भी बात भी सही है, ठीक है, लेटिन भाषा में होते हैं। सी वाला ऑप्शन, ऑप्शन गलत है, स्टेटमेंट सही है। डी को देखो जी, वंश और जाति संकेत पद की शुरुआत छोटे अक्षर से होता है जब उन्हें लिखा, लिखा जाता है, गलत हो गया। क्या बोल रहा है, वंश और जाति जो संकेत है, जो आपका जीनस और स्पीसीज है, वंश और जाति जो है उसके जो नाम लिखे जाएंगे वो छोटे अक्षर में लिखे जाएंगे, नहीं जी, जो जीनस होता है आपका, जो वंश होता है उसका पहला जो लेटर आता है वो कैसा आता है, कैपिटल आता है। मैंगीफेरा में भी अपन ने देखा पहला क्या आया था, कैपिटल आएगा, ठीक है, जो आपका जीनस और वंश का नाम कैपिटल आता है और स्पीसीज का स्मॉल आता है। यहां पर दोनों के लिए लिख रहा है, दोनों के लिए क्या लिख रहा है, छोटे अक्षर लिख रहा है, तो ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है, तो डी ऑप्शन अपना सही है, ठीक है, ऑप्शन सही है, स्टेटमेंट गलत है जी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आया हुआ है 2021 के अंदर क्वेश्चन ये आया हुआ है, ध्यान से देखिए भाई, ठीक है, 2021 का क्वेश्चन है।
और ये रिपीट भी हुआ है, ठीक है, पीवाईक्यू करने का यही तो फायदा है, रिपीट हुआ है। देखो कैसे हुआ है रिपीट, अभी मैंने थोड़ी देर पहले किया था। Which one of the following belongs to family Muscidae, जो म्यूसिडी फैमिली है, ठीक है, उससे कौन सा बिलोंग करता है, निम्न में से कौन सा म्यूसिडी कुल में आता है, म्यूसिडी कुल में कौन सा आता है इनमें से बताओ भाई, ठीक है। मक्खी है, जुगनू है, टिड्डा है, तिलचट्टा है। अगर आपने ध्यान से भी लेक्चर देखा है ना, ये वीडियो अगर आपने ध्यान से देखी है तो आपको इसका आंसर पता है। ये क्या म्यूसिडी में कौन आता है, मक्खी आती है जी, कौन आती है, मक्खी। और मैं आपको दिखाऊं अभी, अभी दिखाऊंगा हाउस फ्लाई इंग्लिश में, ठीक है, अभी मैं आपको दिखाता हूं कैसे रिपीट हुआ है ये। यहां देखो जी, घरेलू मक्खी के बारे में ये क्वेश्चन आया हुआ है, NEET 2016 के अंदर क्वेश्चन आया हुआ है। यहां पर क्या पूछा था, म्यूसिडी क्या बताई थी, ये देखो जी यहां पर, ये देखो फैमिली ए में क्या थी, म्यूसिडी, ठीक है, ए में तीन, ठीक है, ए में तीन म्यूसिडी। अगर पीवाईक्यू सोल्व करके ये भी जाते ना तो वो क्वेश्चन सही हो जाता, तो रिपीट हुआ ना क्वेश्चन, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं, 2022 के अंदर ये क्वेश्चन आया हुआ है, ध्यान से देखो जी, ठीक है, चैप्टर छोटा था ये, ठीक है, इतना ज्यादा खास वेटेज नहीं है, एक क्वेश्चन आ जाता है इससे, ठीक है। तो एक क्वेश्चन भी यार कैसे छोड़ सकते हैं, इतना आसान क्वेश्चन आता है, ठीक है, आसान क्वेश्चन एक छोड़ देंगे तो हार्ड वाला अपन से होगा नहीं, तो फिर तो दो क्वेश्चन खराब होंगे ना, हाँ, इसलिए ये आसान चैप्टर कर लेना भाई। चलो, क्या प्राणियों में वर्गीकृत संवर्ग का कौन सा अधिक्रमिक विन्यास आरोही क्रम में बताना अपन को, आरोही क्रम में सही क्रम अपन को बताना है, किसका, वही किंगडम फाइलम वो वाला बताना अपन को, कैसे उसका सही क्रम अपन को बताना है। चलो इसको याद रखने के लिए एक ट्रिक बता दूं मैं आपको, एक ट्रिक बता दूं। कल परसों चला और फिर घूमा शहर, ठीक है, ट्रिक क्या है, कल परसों चला और फिर घूमा शहर, ठीक है, कल परसों चला था और घूमा और फिर घूमा शहर। कल से क्या हो जाएगा, किंगडम, किंगडम। परसों से क्या हो जाएगा, फाइलम। चला से क्या हो जाएगा, क्लास। और से क्या हो जाएगा, ऑर्डर। फिर से क्या हो जाएगा, फैमिली। घूमा से क्या हो जाएगा, जीनस। और शहर से क्या हो जाएगा, स्पीसीज, स्पीसीज। तो ट्रिक सिंपल है भैया, कल परसों चला और फिर घुमा शहर। ये आपको अगर ये आता था, ये सीक्वेंस में आपको अगर आपको पता था तो आपका आंसर सही हो जाता। यहां पर देखो भाई, kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, ठीक है, यही ऑप्शन आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। और इधर हो जाएगा डी ऑप्शन आ जाएगा। जगत के बाद में क्या आएगा, किंगडम को हिंदी में कहते हैं जगत, जगत के बाद में आएगा संघ, संघ के बाद में वर्ग, वर्ग के बाद में गण, गण के बाद में कुल, कुल के बाद में वंश, वंश के बाद में स्पीसीज। तो ये अपना डी ऑप्शन सही हो जाएगा। इस चैप्टर से यही क्वेश्चन थे जो लास्ट कुछ लास्ट टेन ईयर्स के अंदर आए हुए हैं, जो कि मैंने आपको करवाए। अगला चैप्टर जो अगला टारगेट है वो आपको आज मिल जाएगा, और वो डेट कौन सी होगी जिस दिन अपन उसके पीवाईक्यू सोल्व करेंगे वो भी आपको आज बता दिया जाएगा। Telegram चैनल पर, ऐप पे, दोनों को डाउन, Telegram को ज्वाइन कर लेना, ऐप को डाउनलोड डाउनलोड कर लेना। ऐप पर बहुत सारा मटेरियल है, सब कुछ फ्री है, डाउट पूछ सकते हो यार, ऐप पे चैट का ऑप्शन है, मैसेज करके मुझे डाउट पूछ सकते हो जो भी आपका रहे। चलो वीडियो पसंद आया या इसको और इस सीरीज को कंटिन्यू अपन को करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताओगे। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक जरूर से करोगे, चैनल को सब्सक्राइब तो आप करोगे ही, और कमेंट सेक्शन में कमेंट भी आपको करना है, अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी करना है। बाकी मिलते हैं अगली लेक्चर्स के अंदर, तब तक के लिए पढ़ते रहो।